कोई है ही नहीं घर में, इसलिए बस घर ही देख सकती हूँ। अब बाल ही नहीं है गाँव में किसी के तो। यू गप सुनना तो आई। जय माँ भगवती दगड़ियों, कैसे आप सभी लोग? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो स्वागत है आपका मेरे आज के नए ब्लॉग में उत्तराखंड के पौड़ी ज़िले के बुड़ाकोट गाँव से। तो अभी मेरी ब्लॉग की शुरुआत हो रही है साढ़े नौ बजे से और अभी मेरी तैयारी हो रही है चक्की में जाने की। और मौसम की बात करी जाए तो मौसम आज एकदम मस्त हो रखा है। आज क्या मतलब आजकल मौसम अच्छा ही हो रखा है, आजकल बारिश भी नहीं हो रही और धूप लगी है बहुत तेज़, ऐसा लग रहा है गर्मियों का टाइम आ गया होगा। दिन में तो बिल्कुल ऐसा मतलब जब गाय के साथ रहती हूँ मुझे ऐसा लगता है बिल्कुल सुनसान, जैसा गर्मियों में होता है कभी कभी तो मौसम तो चारों तरफ़ कड़क धूप लगी है, पूरा पाला भी गल चुका है। नहीं तो उधर मतलब पाला बहुत गिरा होता है, लेकिन अभी पाला सारा गल चुका है इसकी धूप की वजह से और कड़क धूप लगी है। तो अभी मैं चक्की में जा रही थी और आज मैं खाली हाथ नहीं जा रही, आज मैं कुछ ले जा रही हूँ चक्की में। वैसे तो मैं थैला हमेशा ही ले जाती हूँ चक्की में, ऐसे तो नहीं जाती, पर फिर भी आज संजू भैया उनके लिए कुछ ले जा रही हूँ। जो मतलब मौका महीना होता है, उस मौके महीने में पंडितों को खिचड़ी दी जाती है, ऐसा बोलते हैं। अब पता सभी जगह बोलते होंगे मेरे हिसाब से तो। तो हमारे कुल पुरोहित हैं संजू भैया लोग, तो उनको हम खिचड़ी देना भूल गए थे। मौके महीने के तो अब कुछ ही दिन रह गए, लेकिन मम्मी को आज याद आ गया तो उनके लिए मैं खिचड़ी भी ले जा रही हूँ। और वहाँ हमने थैला भी रखा है, साथ में उस थैले को भी ले आऊँगी और ये काम भी हो जाएगा। थोड़ी देर पहले पापा आए थे एक थैला लेने के, तो पापा तो ले गए और अब मैं आई तो दीदी और भैया पता नहीं कहाँ है, शायद उनके घर में हो गई, नीलू भाभी उनके घर में हो गए। अब मैं वहाँ जा रही हूँ, क्या पता वहाँ होगी दीदी। मैंने सोचा दीदी नीलू भाभी उनके घर में है, लेकिन दीदी अक्सू उनके घर में बैठी है। अब मैं वहीं जा रही हूँ दीदी को बुलाने। दीदी को ढूँढने के चक्कर में मैं अक्सू उनके घर में भी पहुँच गई, है ना? तुम्हारे घर के दर्शन भी कर लिए मैंने।
अरे फूंदे भी लगा रही है।
<laughs> अब बाल ही नहीं है गाँव में किसी के, तो फूंदे ही तो लगाने हैं।
वही तो।
वैसे गाँव में हमेशा ही होता है, बाल हो ना हो फूंदा लगाया जाता है।
बड़ी धमेली देख जाती है।
वही तो। चलो दीदी मैं तुम्हें खोज में क्या उसको फूंदा लगाना भी नहीं आ रहा, उसकी मम्मी लगा रही है फूंदा। क्या है फूंदा लगाना शौक पर फूंदा लगाने आना है।
वही तो फूंदा लगानी है भाई।
वही तो। तो दीदी लगा रही है अक्सू का फूंदा। जब मैं इस साइड आई थी, मतलब इस ख्वाल, इस ख्वाल को बोलते हैं लखेड़ू ख्वाल, तो मैं इस साइड आई थी तो एक दीदी का कमेंट आया था कि हमारा घर भी दिखा देना। उनका घर थोड़ा मतलब अलग सा है तो उधर जाना बहुत कम होता है, लेकिन अब आई हूँ तो थोड़ा बहुत दिखा ही लेती हूँ। तो हमारे, हमारा बड़ा गांव है तो हमारे गांव में बहुत प्रकार की कास्टें हैं। तो ये जिनका घर है उनकी रतूड़ी कास्ट है और मेरे हिसाब से तो मतलब एक ही परिवार है यहाँ पे जिनकी रतूड़ी कास्ट है, और होंगे तो पता नहीं, मुझे अभी इतना जानकारी नहीं है। वो भी कभी-कभी आते हैं घर, तो इसलिए मुझे थोड़ा बहुत पता है, नहीं तो मुझे इतना पता भी नहीं है, क्योंकि जो शहर में रहते हैं उनका इतना पता नहीं चलता। कभी-कभी आते हैं जतोड़े ऐसे में आते हैं घर, तो ऐसे में तो अपने ही घर में कौतिक होता है, तो दूसरे का क्या देखना। ताऊ जी लोग भी कभी-कभी आते हैं घर, तो ऐसे उनके घर में भी घास फूस उगी हुई है। अब वो जब घर आएंगे तब होगी उनकी घर की सफाई। और यहाँ से कुछ ऐसे व्यू नज़र आते हैं। और वो है, वो भी हमारे ही गांव के घर है। वहाँ एक ताई जी रहती हैं, बाकी तो सब शहरों में रहते हैं। गांव में आजकल लोग ही कहाँ हैं।
तो जिनका ये घर है, वो मतलब वो ताऊ जी लगते हैं मेरे तो उनका एक मैसेज आया था मेरे लिए कि बेटा हमारा घर दिखा देना। और दीदी ने तो बहुत बार कमेंट किया था, दीदी का मायका है यहाँ, दीदी का ससुराल तो पता नहीं कहाँ है, मुझे नहीं पता। तो दीदी का कमेंट आया था कि बहन एक बार हमारा घर ज़रूर दिखा देना। और तो आज तो आज मतलब मैं इस साइड आई तो मैंने कहा दिखा देती हूँ, क्योंकि इस साइड आना बहुत कम होता है तो इसलिए मैं नहीं दिखा पाती पूरा गाँव। मतलब अब काम के वजह से जाना पड़ता है कहीं तो वहीं दिखा सकती हूँ। बाकी इस साइड आज आई गई तो मैंने कहा चलो दी तो उन्होंने इतनी रिक्वेस्ट की है तो इतना तो मैं कर ही सकती हूँ उनके लिए। तो ये है उनका घर, कुछ ऐसा दिख रहा है। अब कोई घर में रहता तो चाय पानी पी के जाती, कोई है ही नहीं घर में, इसलिए बस घर ही देख सकती हूँ। तो अभी मैं फिर से गाय के साथ आई हूँ, क्योंकि आजकल मेरा रोज़ का काम यही है और आज मेरे साथ अक्सू भी आ रखी है तो आज मेरे साथ दोस्त है तो इसलिए मैंने ब्लॉग नहीं बनाया, बस मैं छुई लगाने पे लगी थी। और अब चलते हैं, हम यहाँ पसोल के पुल में जा रहे हैं, वहाँ लोग नदी में कपड़े धो रहे हैं, थोड़ी बहुत उनका, थोड़ा बहुत उनका ब्लॉग भी बन जाएगा। तो मैं और अक्सू यहाँ पे पुल में बैठे थे और हम इन्हें दे रहे, देख रहे थे पसोल गांव के छोटे छोटे बच्चे और एक दीदी भी हैं, वो कपड़े धोने आ रखी हैं, तो उनको देख के हमें अपने दिन याद आ। तो वैसे तो हम अभी भी जाते हैं कपड़े धोने, जब पानी नहीं आता या गाय के साथ चले जाए तब धोते हैं, पर जब हम छोटे छोटे थे तब हम मतलब वहाँ जो पत्थर होता है कपड़े धोने वाला, उसके लिए सबसे पहले भाग जाते थे कि कौन किस पे धोएगा कपड़े। जो अच्छा वाला पत्थर था उसके लिए सब लड़ाई करते थे कि हम इसमें धोएंगे, हम उसमें धोएंगे। तो अभी भी जाते हैं, लेकिन अब उतने लोग गांव में है भी नहीं और अब गांव में पानी आ रहा है तो नदी में बहुत कम जाते हैं। गर्मियों के टाइम में जाते हैं थोड़ा बहुत, वैसे तो बहुत कम। तो अभी मैं आ रखी थी गोबर फेंकने यहाँ पे मयंक उनकी छन्नी के सामने, और मेरे साथ ये दोनों भी आ रखे हैं और इन्हें फूल पसंद थे तो मैंने कहा थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत फूल तोड़ लो, तोड़ो। तो आजकल सर्दियों का टाइम है, सब धूप के मजे ले रहे हैं। वैसे तो यहाँ पे धूप चली गई है, लेकिन तीनों भाभियां, ये तीनों मेरी भाभियां लगती हैं, आराम से यहाँ पे गप्पे लड़ा रही हैं और उनकी गप्पे भैया भी सुन रहे हैं। है भैया जी, यूं गप सुनना चाहिए तो आई।
बोलिया बोलिया बोलिया।
अरे तो हमार काम का नहीं हम आराम से रहंदी अपना जीवन यापन कर रहे हैं बैठे बैठे।
हाँ वही तो सर्दियों में मजे।
बस सांस नहीं होणु काम करना क।
काम करना क्या करना? सांस नहीं सच्ची तो
क्या करे क्या करे
हाँ
अब भैंस धरे छी
हैं?
हाँ
ये तो
बस आराम से बैठे छी यार बस।
बढ़िया तो गप कब मनी
तो तभी तो।
हाँ वही तो।
तो गप्पे मारो आराम से, ठीक है।
हाँ
हाँ वही तो
हाँ
ठीक है।
मूंगफली लाते, मूंगफली खाते।
हमने खा ली चाय भी पी ली।
दाढ़ दांत है ही नहीं कहाँ से खाएंगे मूंगफली भी?
चाय पी ली हमने चाय बिस्कुट खा लिया।
मैं मेरे लिए तो बचा ही नहीं तुमने मूंगफली।
दाढ़ दांत।
हाँ हमने तो खा लिया।
अरे तेरे लिए लाएंगे अब दूसरे दिन लाएंगे।
ठीक है।
अरे हाँ ही नहीं ये तो झूठ बोल
चाय बिस्कुट खा लिया।
हाँ लाएंगे लाए।
चाय बिस्कुट खा लिया हमने।
दूसरे दिन लाएँगे अब।
अच्छा दूसरे दिन मेरे लिए भी बनाना चाहिए ठीक है?
ठीक है। कहाँ से आ रहा है रे? एक।
तो मैं दादी उनके घर में आई और दादी ने मुझे कि किरथार्थ को संभालने की ड्यूटी दे दी और दादी की सब्ज़ी बनने लगी। अभी धूप गई भी नहीं और दादी की सब्ज़ी बनना शुरू हो दादी की पालक की सब्ज़ी और आलू बन रहे हैं और यहाँ धूप भी नहीं गई। अरे दादी कहाँ जा रहे हो इतनी जल्दी? <laughs> इतनी
अरे अरे काट कर रखा रहा ना तब अभी तब बनाने दवाई जाए छने मटे।
हाँ, दादी जल्दी बनाती है और जल्दी खाती है।
दुआरे।
दादी उनका ऐसा होता है कि जल्दी सो और जल्दी उठो। <laughs> हमारे गाँव में सबसे जल्दी दादी लोग ही सोते होंगे और सबसे जल्दी। हाँ?
आठ बजे से पहले खाएँगे हम।
दादी लोग आठ बजे से पहले खा लेते हैं और हमारा तो ज़्यादातर आठ बजे, साढ़े आठ बजे ऐसे ही बनता है खाना पीना। तो अभी बज रहे रात के नौ और खाना पीना हमारा हो गया है। सभी लोग सोने भी चले गए हैं। मैं बैठी हूँ यहाँ पर चूल्हे के सामने आग सेक रही हूँ और अब ब्लॉग को भी यहीं एंड करते हैं। आशा करती हूँ आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। कल मिलते हैं दूसरे ब्लॉग में। धन्यवाद।